यशो मती मैं आके नंद लाला मैं इसे आशिरवात देने आया था पर इससे मिलकर मैं स्वैम धन्ने हो गया हूँ जे कैसी बाते कर रहे है माराज लल्ला को मिलके धन्ने हो गए का क्या अर्थ है तो फिर तो आप माराज इसे आशरवात दो कि जे बहुत ते जस्वी बने और इसे किसी की भी मुरी द्रिश्टिक कभी न लगे प्रणाम आयुश्मान भावा नंद राज अब मुझे आग्या दीजे आये माराज अब कल्याण वादे पर मया आया करो आया करो माराज बस बस करो खंस इतना वही निर्दई नहीं है तुम सब इतना व्याकुल हो रहे हो तो मेरे पास एक उपाय है मैं तुम्हें इसने शुल्क वैपार की विवश्चता से मुक्त कर सकता यदि गोकुल राज नंग अपने पुत्र के साथ यहां आए जो हो हाई बल्यारी जाओ मैं ऐसे मुर्मुर्के देखतो रहता न काना मार्क पर चलते समय पीछे ना देखा जातो है सीधा देख वो भी उनकी और जो तुछ पर उल्टा सीधा आरोप लगाती है चाल सीधा क्यों भला क्योंकि हमारा चित बसतो है जशोधा तेरे लल्ला में क्योंकि आपके लल्ला ने हमारा चित्त चुरा लियो है जशोधा जी वो माखन चोड तो पहले था अब चित चौर बे बन गो नाना भाबी ज़े ये बोलना चाह रही थी कि काना बिल्कुल आप पर गयो है जैसे जितको मुह लेनी वाली मुस्कुराट आपकी है ना वैसे ही उसकी भी है हाँ हाँ जैसे कहरी सुन्दर सुन्दर आखे आपकी है वैसे ही उसकी भी है कस्तूरी सावित्री अब चाहे कित्ती भी प्रयास क्यों ना कर लो मुझे मूर्ख ना बना सकती और जे माखल लगाने की तो आवसकता बिल्कुल ना है तो क्या आप मिलने दोगी हमें काना से पहले ही कही थी ना मेरे घर अब तभी आना जब अपना भूल स्विकार कर लो काना से मिलने के लिए कोई ना कोई उपाय तो निकालना ही पड़ेगी एक उपाय है भाबी चाची हम सब ना यहीं बैठ जाते हैं काना कभी ने कभी तो आवे गोई मिलने देने का तो प्रस्नीना बनता पहले आरोप लगाती है फिर प्रसंचा के परबत पर चड़ाती है इन्हें लगतो है ज़सोदा भोली है मान जाएगी इस बार बिल्कुल ना मानने वाली मैं पहले मेरे रामू के पीछे पड़ी रहती थी और मेरे काना के पीछे तू क्या सुन रही है तू भी तो उन में से ही है भाबी मैं कल फिर से आ जाओ ना आना तो पड़ेगो एक दिन में रन्नत पुरा थड़ी हो जाएगो उम्म चही कही कानाने आना तो पड़ेगो लग़ेगो अब तेरी तरह हर कोई चापलोसी तो ना करतो है पर कोई न कोई उपाय तो करना पड़ेगो ना काना से मिलने के लिए अब तो बस एक ही आस बची है कि कभी ना कभी तो काना बहार आएगो और हम सब उससे मिल पाएंगी मेरा भाग्या देख सराने की आवस्ता ना है भावी नंद भवन में भले ही प्रवेस मिल को है मुझे पर ना तो मैं काना से मिल पाई हूँ और ना ही उससे ठीक से बात कर पाई हूँ पर अब मैं कहीं न चाहूँगे उससे मिले मिना आप सब के साथ यही बैठूँगी नंद राज कैसे बताएंगे और किस मुझे से बताएंगे कि हमने अपनी मुर्खता में कैसो बात कर दो भानू पजरंगी क्या हुओ आप सब लोग इतने चिंतित क्यों हैं आओ मत्रा में कचू गडबड़ हुई है का चिंता मती करो आप लोग जो भी कुछ हुओ है हम सब मिलकर संभाल लेंगे आप सब लोग ठके हुए हैं तरह एक विस्तराम कर लो उसके बाद हम बात करते हैं चरब आओ मुझे ही कच्छू करना पड़ेगा महिया मैं खेलने जाओ महिया मैं जाओ ना ना अभी चीक आई ना यह सुब संकेतना है गडबड़ तो हो चुकी है महिया यह लीजे जल करन कीचे लीजे पीचे भानू ठक गए हो गए जल पी लो वजरंगी लो अरे तन की आप सकता का तो ध्यान रखने होगो ना लो आप हमें जल क्यों पिला रहे हैं हम पे इतना ध्यान क्यों दे रहे हैं आप हम इस योग्य ना है नंदराज हम इस योग्य ना है हाँ नंदराज हम इसके योग्य नहीं है हम इसके योग्य नहीं है हमने आपकी बात ना सुनी अंदराच आपने कहा था मना किया था आपने पर अधिक धन के लोग में हमने ही उस दुष राक्षस को अपना वचन दे दियो और मतुरा जाके पता चलो कि ये सारा शडयंत्र उस व्यापारी का ना था उसने तो बस उस अत्याचारी कंस के कहने में ये सब किया आपने तो सीखो है महिया पर सिति कैसी भी हो जिद्धित धोना सबाधान ना हो तो पर सबाधान तो चिंतन करने से मिल तो है ना तो मैं जाओ अच्छा बता कच्छो गडबड हो जाए तो हमारी रक्षा कौन करते है शी ना रहा है तो तीन बार उनका ध्यान कर ले लल्ला वा मैया मेरी रक्षा के लिए मुझे अपना ही नाम लेने के लिए कह रही हो क्या सोच रहो है कर नारा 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 बस बस अब मैं जाओ जा इसका अर्थ है कि जे कोई साधारन चलना था जे सोची समझी योजना थी आप सभी लोगों को फ़साने की इसका अर्थ जे है कि इसके बीचे कोई ना कोई कारण अवस्य हो कारण को थो पतो ना है पर कंस ने हम सब को मुक्त करने को एक प्रस्ताव रखो है प्रस्ताव? कैसो प्रस्ताव भानू? बताओ भानू यदि तुम ना बताओगे तो तो मैं सहाइता कैसे करूंगो? उसने कहा है कि वो हमारे निश्यल्क व्यापार की व्यवस्था को समप्त कर देगो यदि विंति करने के लिए आप उसके दर्बार में जाओ तो वो भी वो भी? वो भी क्या? वो भी गानू को साथ लेके वो भी गानू को साथ लेके वो भी गानू को साथ लेके गाना पहले चीक और अब जे? कचु गरमर तो हवासे अब सब लोग चाहिए विसराम कीज़े मैं देखतो हूँ क्या करने है भी या मैंने इन सबसे कह तो दी के कि मैं देखतो हूँ क्या करना पर मैं क्या करूँगो? एक और मेरी प्रजा है उसरी और मेरा लला मैं लला को कैसे लेकर जाओं मैं उस उस अत्याचारी कंज के पास जिसने रानी देवी की पर इतने अत्याचार किये जिसने अपने बहन के बच्चों तक को नहीं छोड़ा वो वो तो अत्याचारी नहीं नन राक्षर्स है राक्षर्स और ऐसे राक्षर्स के पास अपने काना को ले जाना तो दूर हम उसकी परचाई तक अपने काना पर नहीं पढ़ने देंगे और हमारे पास उपाई ही क्या है भाईयो गोफियोंने कितने सपने सजोई हूंगे अपने सुनेहरे भविस्य के लिए और जब उन्हें सच्चाई का पता चलेगो तो क्या बीटे के उनके रिदे पर आज भानू मत्रा से धन लेके लोटेगो तो मैं सीधा हाट जाऊंगी और जसोदा के लिए एक महंगा सा उपहार लोगी कच्छ लाप ना होगो मैं भी काना के लिए लोगी एक विसेश उपहार और इस बार उसे भी मैं माखन के साथ रख दूँगी ताकि काना लोब में आखे बार-बार मेरे घर आवेगो दो दिन से वो किसी के घर ना आयो है तेरे घर आयो तो बरा याँ जब देखो तब कोई ना कोई प्रस्न करतो रहतो हुए हमसे पर इस बार दिखेगो तो हमारे प्रस्नों का उद्थर देना पड़ेगो उसे आगो अब यह क्या है यह क्या कर रहुँ है यह हमें अपना मूझ क्यों ना दिखा रहु है हाँ जे सोब काया अब पहले माखन चुरा तो है और अब लज्जा आ रही है तो मुझ चुपा रोए लज्जा उसे हाए इसे चुड़े कियो मैं क्यों लज्जा आनने लगू पला अच्छा तो जे बता लल्ला कि ए सलोनों सो मुझ के चुपा रखो तुने ताकि आप सब मेरे ज्जलाग भी ना देख पाओ अच्छा ये क्या करें आप सब साहस है तो आखों में आखे डाल कर बात कर मैं ये शुमती मया का लल्ला हूँ साहस कुख कुख के भरो है मुझ में पूछो क्या पूछनों है पहले तो जे बता आज किसके घर जाएगो तु चोरी करने हैं चोरी और में? आदिक भोला मत बन जे सब कौतुक जशुदा जी के पास चलेगो यहाँ ना चलेगो पस इत्ता बता दे का ना आज कल माखन खाने का मनना होरो है या पकड़े जाने से भाईबीत होगो है तु वर्चुडो को उनका अधिकार दिलानो अनुचे थोड़ी है दोद्दै माखन पे पहला अधिकार वालक को कोई होतो है इसलिए भाईबित वो हो जिसने कच्छू अनुचेत किया हो यह सुता भाईबी अब क्यों भाईबित होगो भाईबित का हुआ मैं तो बस जा रहा था अच्छा मान लियो कि भाईबित ना हो रहो है अब जे बता कि हमारे घर क्यों ना आ रहो है हमने जो सुता भाईबी से तेरी बात बता दी इसलिए ख्रोदित है क्या मैं मटकी उपर लटकाती हूँ इसलिए ना आयो मेरे आगा माखन अच्छा ना लगो क्या किसी के आँ माखन बच्छोई का है जो आओ सारा का सारा तो दे दियो उसमें पारी को अब भूल की है तुफल मिले गोई ना वालला चोरी तू करें और भूल हमारी ना अब बुरा मानने या चिंता करने से कच्छो लाबना होगा हम कहां बुरा मान रहें और चिंता भी ना करें जब मैं अबास हो जाए वा भूल होई है तू से मान के सीख लेनी चाहिए सही है लल्ला इतो माकन चुरा तो है उपर से ज्ञान भी देतो है मैं तो बस कोई बता रहा था चाची जो महिया ने सिखायो है जा ओर क्या-क्या सिखायो तेरी महिया ने यही कि पर स्थिति क्यासी भी हो चिंती थुना सबाधान ना हो तो सबाधान तो चिंतन गरने से ही मिलतो है अरे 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 जे माकन चोड़तो हमें यह उपदेश देगे भांगो वो देखो यह सब लोग इतने गंबीर क्यों दिख रहे हैं जैसी यह बात गोपियों को पता चलेगी भाहु तक यह बात पहुचने में अधिक समय ने लगेगो और नारायन ही जाने उसके बाद बहु के मन पर क्या भी देगी कहीं वो कहीं वो फिर से खड़े निर्णा न ले ले बड़ा निर्ण है तो आज मुझे लेनो होगो भीया मुझे जे निर्धारित करनो होगो के यह सुदा को कंस के बारे में क्या-क्या बतानो है और कैसे बतानो है और मुझे जे भी सोचनो होगो के मुझे क्या करनो है बाबा होने का दाइत्व निभा कर अपने लल्ला की रक्सा करूँ या या राजा हुने का कर्तव्य निभा कर अपनी प्रजा के हिप को अधिक महत्वदू नाराएन ही जाने के इस तो विधा का हल कैसे निकले हो अब तो वो ही बचा सकते हैं भाईयो मुपने हुना झाला झालाछाण तो अब दो सकते हम सकता हैं या zukँ लो आचा सकते हैं शो कर दो कि अपर से ऑना। ये तो बलको लड्डू जैसो है और ये गुटकी डली खाऊं की की नान खाऊ फूर्दीवी का प्रसादी थो है थोड़ी सिखाई ली तो ये तुमने क्या क्या काना मिट्टी खाई ना तुमने मिट्टी तू तो मिट्टी को ये माघंजा लेके खाऊं काना कि ती बूक लगी थी तो किसी की हाँ जाके माखन का लेका बलराम थ्यान रखियो कि जे फिर से मिट्टी ना खाए यदि तूने फिर से मिट्टी खाई ना तो तेरे दाओ मुझे सब बता देंगे चल चोटी मा के पास दाओ हमकर दूस्रे के साथी है ना इस पर मैं तुम्हारा साथ नहीं दूँगा चोटी मा को वच्चन दियाता ना मैंने कि अधि तूने फिर से मिट्टी खाई तो मैं आरज से बताऊंगो बल्रा करा की चुगली करेगो तू अमारे एक्ट्याट तूट जाएगी बस कोई बिच में नहीं हुए नाच झाल